अस्सलाम guys, welcome to my YouTube channel. Guys, आज के इस वीडियो में हम जिस टॉपिक को डिस्कस करेंगे वो टॉपिक है how to find a square root by division method. So guys, हम square root मालूम करेंगे इस वीडियो में by long division method. So video start करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे दिए गए बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए ताकि आने वाली नई videos सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। सो गाइज़, यहाँ पे मैंने क्वेश्चन ऑलरेडी लिख लिया है जिसमें हमें 1024 का square root मालूम करना है by long division method. So video start करते हैं। यहाँ मैंने क्वेश्चन लिख लिया है 1024। अब गाइज़ हमें करना क्या है, division मेथड में हमें करना ये होता है कि गाइज़ हमें स्क्वायर के थ्रू ही अपने आंसर को फाइंड आउट करना होता है। हम हमें ऐसा नंबर चाहिए होता है गाइस कि हम उस नंबर को उसी से मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास रिक्वायर्ड आंसर आ जाए जितनी वैल्यू हमें चाहिए है। सो हम यहाँ पे अगर देखें तो सबसे पहले हमें यहाँ पेयरिंग करनी होगी। मैंने यहाँ पेयरिंग कर ली है, 24 का अलग पेयर बना लिया, दो दो के पेयर्स मैंने यहाँ बना लिए हैं ताकि हम स्क्वायर ईजिली ले सकें। उसके बाद गाइस अब मुझे कोई ऐसा नंबर यहाँ रखना है कि उस नंबर को अगर मैं उसी नंबर से मल्टीप्लाई करूं तो या तो 10 बने या 10 से कम की कोई वैल्यू बने। तो यहाँ पर हम स्क्वायर लेके देख लेते हैं। वन का स्क्वायर गाइस हमारे पास वन ही होता है, टू का स्क्वायर हमारे पास फोर होता है, थ्री का स्क्वायर हमारे पास नाइन होता है, फोर का स्क्वायर अगर हम लेते हैं तो हमें सिक्सटीन मिलता है, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव होता है, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, सेवन का स्क्वायर यहाँ पर फोर्टी नाइन आ जाता है गाइस, देन एट का स्क्वायर हमारे पास सिक्सटी फोर आता है एंड नाइन का स्क्वायर हमारे पास आ जाता है एटी वन। तो यहाँ पे स्क्वायर हमने लिख लिए ताकि हम क्वेश्चन को इजी सॉल्व कर सकें। अब अगर हम यहाँ देखें तो टू टू ज़ा फोर एंड थ्री थ्री ज़ा नाइन, मतलब थ्री का अगर हम स्क्वायर लेते हैं तो थ्री थ्री ज़ा नाइन होगा और फोर का स्क्वायर ले रही हूँ तो सिक्सटीन आ रहा है जो कि ज़्यादा है, मुझे टेन से कम की वैल्यू चाहिए। तो यहाँ पे हम थ्री का स्क्वायर लेंगे, थ्री थ्री ज़ा नाइन। सो मैंने थ्री का टेबल यहाँ पर पढ़ा है और थ्री टाइम पढ़ रही हूँ, मीन्स थ्री थ्री ज़ा नाइन। सो मेरे पास नाइन की वैल्यू आ गई है। अब गाइज हमें करना क्या है, हम इस टेन में से इस नाइन को माइनस कर देंगे। टेन में से मैंने नाइन को माइनस करा तो मेरे पास वन की वैल्यू रिमेनिंग बची। उसके बाद गाइज ये ट्वेंटी फोर मैं यहाँ पर लिख लूँगी नीचे। सो मैंने ये वैल्यूज़ यहाँ लिख ली हैं। अब गाइज नेक्स्ट स्टेप में मैं इस वैल्यू को और जो हमारे पास आंसर में वैल्यू आ रही है इन दोनों वैल्यूज़ को मैं प्लस करके यहाँ लिख दूँगी। थ्री और थ्री को अगर मैं प्लस करती हूँ तो सिक्स हो जाएगा, जो कि मैंने यहाँ लिख दिया है सिक्स। अब हमने करना क्या है, अब हमने 124 के लिए ऐसा नंबर फाइंड आउट करना है कि सिक्स के साथ अगर मैं वो नंबर लगाऊं सो या तो 124 की वैल्यू बन जाए या उससे कम की वैल्यू आए। सो अगर मैं यहाँ देखूँ तो सिक्स के साथ मैं यहाँ अगर नंबर लगाती हूँ गाइस सिक्स के साथ अगर मैं यहाँ टू लगाती हूँ सो मैं यहाँ भी टू लिखूँगी। जो नंबर मैं मल्टीप्लाई करूँगी जिस नंबर से, उसी नंबर को मैं सिक्स के साथ भी लिखूँगी। सो मैंने यहाँ टू से मल्टीप्लाई करना है तो मैं यहाँ भी टू लिखूँगी, मैंने जो लिख दिया है। सो अब मैं मल्टीप्लाई करके देख लेती हूँ, टू टू ज़ा फोर, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व। सो गाइज़ अगर मैं सिक्स का से सिक्स को टू के साथ मल्टीप्लाई करती हूँ, मीन्स टू के स्क्वायर से करती हूँ इसको मल्टीप्लाई, सो मेरे पास वन ट्वेंटी फोर की वैल्यू आ रही है और मुझे यहाँ पर भी वन ट्वेंटी फोर ही चाहिए। तो मैंने करना क्या है, टू को मैं यहाँ पर लिखूँगी और क्योंकि मैं जो हम यहाँ लिखेंगे वो हम यहाँ पर भी लिखेंगे, क्योंकि ये हमारा आंसर है लाइक टू टू ज़ा फोर एंड सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व। सो हमारे पास सिक्सटी टू का जब हमने मल्टीप्लाई करा टू से तो हमारे पास वन ट्वेंटी फोर की यहाँ वैल्यू आ गई है, जो मैं यहाँ लिख रही हूँ मल्टीप्लाई करने पे। देन गाइज हम इसको माइनस करेंगे तो हमारे पास रिमेनिंग कुछ नहीं बचता। उसके बाद गाइज अब हमें करना क्या है, हमें चाहिए था रूट 1024 का। सो रूट हमारे पास जो आ रहा है 1024 का लॉन्ग डिवीजन मेथड से वो आ रहा है 32, जो कि मैंने यहाँ लिख दिया है। सो गाइज ये हमारा आंसर है इस क्वेश्चन का। उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक एंड शेयर करना नहीं भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।